मानसून का मौसम एक ऐसा मौसम है जिसमें पौधे बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, साथ ही में कम दिनों में उग भी जाते हैं, यानी कि जल्दी से। तो मैंने अपने छोटे से टेरेस पे बहुत सारी vegetables ग्रो करी हैं अभी जुलाई में और कुछ अगस्त के लास्ट में, तो उन्हीं का रिजल्ट आपसे शेयर करूंगी। तो बहुत सारे वाइन प्लांट हैं जिनको आप छोटी छोटी छतों पे और छोटी जगहों में लगा सकते हैं, और जो कुछ पौधे ऐसे हैं जिनको मैंने पॉट में भी लगाया है, तो आठ से दस इंच के पॉट में भी बहुत सारी vegetables लग जाती हैं, जो आगे आपसे मैं शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी vegetables हैं जिनको आप अभी इजीली ग्रो कर सकते हैं। कुछ प्लांट से मैंने एक बार हार्वेस्टिंग ले भी ली है और लगभग सभी में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग चालू हो गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं। तो देखिए जो मैंने फर्स्ट यहाँ पे ग्रो करा है वो है तोरी के प्लांट। तोरी के मैंने यहाँ पे तीन से चार प्लांट उगाए हुए हैं। देखिए सभी में इस तरीके से फ्लावर्स बनने हैं और तोरी भी आ रही है। आगे मैं आपको दिखाती हूँ कि काफ़ी सारी तोरियाँ बन रही हैं। और इस वाले तोरी के प्लांट से मैं एक बार तोरी तोड़ चुकी हूँ। देखिए कितनी सारे इसमें ये तोरियाँ बननी स्टार्ट हो गई हैं। और तो इस तरीके से ये जो वाइन वाले प्लांट होते हैं, अगर आपके पास जगह कम है तो किसी ग्रो बैग में या फिर आप इसको बोरी वगैरह में या फिर कोई बाल्टी है टूटी वगैरह तो उसमें भी आप इजीली लगा सकते हैं और इस तरीके से दीवार के सहारे पे चढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको एक ग्रो बैग में ग्रो करा है। अभी दिखाती हूँ कि वो ग्रो बैग ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, सिर्फ बारह इंच का ग्रो बैग है और हर बार इसी में ग्रो करती हूँ और काफ़ी अच्छी हार्वेस्टिंग होती है, जैसे कि मैंने हर बार शेयर करा है। एंड बीज को ग्रो करने की बात करूँ तो इस बीज को मैंने उगाया था जुलाई की स्टार्टिंग में, यानी कि दस बारह जुलाई के आसपास। और देखिए आप कितने बड़े प्लांट हो चुके हैं इसके। तो यहाँ पे एक और तोरी मैंने इस तरीके से लगाई हुई है और देखिए सेम इसमें भी फ्लोरिंग स्टार्ट हो गई है और देखिए किस तरीके से ये कितना बड़ा हो चुका है। ऊपर शायद दिख नहीं रहा होगा पर यहाँ पे आठ से दस तोरी इसमें भी बनी हुई है ऊपर। तो इस तरीके से यहाँ पे भी मैंने एक तोरी का प्लांट लगाया हुआ है और इसको भी सेम मैंने ग्रो बैग में उगाया हुआ है। जो ग्रो बैग है यहाँ पे वो बारह बाई बारह का है, यानी कि बारह इंच लंबा है और बारह इंच ही चौड़ा है। तो इस तरीके से देखिए मैंने इस तोरी को ग्रो बैग में ग्रो करा है और ये भी सेम उसी टाइम ग्रो करी थी जुलाई में ही। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे और भी कुछ तोरी की मैंने यहाँ पे सीड डाल दिए हैं, तो आप अभी भी तोरी को लगा सकते हैं। और देखिए अभी जा कर के इसको लगभग दो महीने भी नहीं हुए हैं और इसमें हार्वेस्टिंग भी एक बार हो चुकी है। तो बहुत तेज़ी से ग्रो करता है ये इस मौसम में। और तोरी जो है आप इसको दो टाइम साल में उगा सकते हैं, एक स्प्रिंग के टाइम यानी कि जब जनवरी फरवरी होता है और एक अभी जो मानसून टाइम होता है तब भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तभी आप ग्रो करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरीके से मैंने तोरी के कुछ प्लांट उगाए हुए हैं। उसके बाद देखिए जो मैंने उगाया हुआ है यहाँ पे, ये देखिए पत्ते आपको नज़र आ रहे होंगे, ये है हमारा बोड़ा, जैसे कि लोबिया होती है ना लंबी लंबी, उस तरीके से मैंने इसको ग्रो करा हुआ है। इसी में देखिए प्राइड ऑफ इंडिया का प्लांट लगा हुआ था, तो इसकी फ्लोरिंग अब ऑलमोस्ट जाने वाली है, यानी कि हो चुकी है। तो ये एक बड़ी बकेट में मैंने लगाया हुआ था जो कि लगभग पंद्रह इंच से ऊपर होगी। तो उसी के साइड में मैंने ये वेजिटेबल का जो सीड था इस तरीके से डाल दिया है। तो अगर आपके पास पॉट कम है या जगह कम है और किसी बड़े प्लांट में आपने कोई ऐसा पौधा लगाया है जिसकी फूल अब ख़त्म होने वाले हैं, तो उसी में आप वेजिटेबल साइड में ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए इसमें फूल आने लग गए हैं। ये है बोड़ा, जैसे कि लोबिया होती हैं, लंबी लंबी बीन्स होती हैं उसमें, तो उसी तरीके से इसमें भी होता है, पर इसका जो थोड़ा सा ये मोटा होता है, जो बोड़ा होता है। तो इसको भी मैंने ग्रो करा है और इसमें भी फूल अब आने लगे हैं। और देखिए इस तरीके से जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा, इसको ऊपर वाली जो टेरेस है वहाँ पे इस तरीके से फैलाती जाऊँगी। तो इस तरीके से ये स्पेस भी कम घेरता है और ये दीवार के सहारे बढ़ता रहता है। तो आप इसमें स्टिक वगैरह भी लगा सकते हैं। तो जब छत बहुत बड़ी नहीं है, छोटी सी है, फिर भी मैंने काफ़ी सारी वेजिटेबल इस तरीके से ग्रो करने की कोशिश करी है और हर बार ग्रो करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये बोड़ा ग्रो करा है, जिसे आप अभी मानसून में ग्रो कर सकते हैं और अभी ग्रो करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा। इसे भी मैंने जुलाई के लास्ट में ग्रो करा था। तो यहाँ पे तोरी देखिए और इस तरफ बोड़ा ग्रो हो रहा है और आगे चलिए देखते हैं मैंने क्या ग्रो करा है। इसके बाद देखिए इसके साइड में एक जगह है, वहाँ पे टेरेस पे ही मैंने एक और ये सेम की तरह ही vegetables होती है, मतलब जैसे सेम होता है, सेम साइज में थोड़ा सा छोटा होता है, इसमें जो सेम लगती है वो बड़ी होती है साइज में। इसको जियांट बीन्स के नाम से जानते हैं और पहाड़ी सेम भी कहते हैं आई थिंक, तो इतना मुझे आइडिया नहीं है, पर इसमें जो सेम का साइज़ होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। तो इसको बीज जो है मम्मी गाँव से लेकर आई थी, तो वो मैंने इसमें ग्रो बैग में डाल दिया था, तो वो भी ग्रो हो गया है। और इसको भी मैंने जुलाई की लास्ट में ग्रो करा था एंड देखिए इसमें फ्लावर बनने लगे हैं। तो इस तरीके से इसको मैंने एक रस्सी से बांध दिया है और एक बाँस लगा था हमारे यहाँ पे टेरेस पे ही, तो इसी पे मैंने इसको बांध दिया और अब ये इसी पे फैलती रहेगी। तो ये भी ग्रो बैग में ग्रो हुआ है, देखिए ग्रो कर रखा है।
तो कहने का मतलब मतलब।
छोटी सी छत पर जब ये एक महीने बाद हार्वेस्टिंग इसमें होने लग जाएगी तो हमें बाहर से वेजिटेबल बहुत कम खरीदने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि काफ़ी सारी vegetables यानी कि बारह से तेरह vegetables मैंने अभी ग्रो कर ली हैं। तो यहाँ साइड में देखिए एक और तोरी का पेड़ मैंने लगा दिया था। तो जब भी आप प्लांट लगाए तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट जो सीड है वही लगाए थे। आप इनको किसी सीडलिंग ट्रे में भी लगा करके तब ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, पर मैंने इनको डायरेक्ट लगा दिया था। और ये अरबी के देखिए पत्ते हैं जिनकी दो बार हार्वेस्टिंग कर चुके हैं। अरबी की पत्तियाँ भी खाई जाती हैं, आपको पता है जो इसकी अरबी के नीचे जो बल्ब बनते हैं यानी कंद, उनको भी खाया जाता है। अगर खाना ना भी हो तो भी काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी ऐड करते हैं। और इनकी पत्तियाँ देखिए कितनी खूबसूरत। कैलेडियम आपने सुना होगा एक प्लांट आता है नर्सरी पर, जिसकी पत्तियाँ इसी तरीके से सेम अरबी की तरह होती हैं, जो कि नर्सरी पर काफ़ी महंगा मिलता है। उसकी पत्तियों में कुछ कलर भी होता है एंड कुछ सिंपल पत्तियों वाला भी होता है, बट वो काफ़ी कॉस्टली मिलता है। तो इस तरीके से कहने का मतलब आप इसको एक सजावट के तौर पे भी अरबी को ग्रो कर सकते हैं। देखिए इसकी बड़ी बड़ी पत्तियाँ कितनी अट्रैक्टिव लगती हैं। तो अरबी को मैंने जब ग्रो करा था लगभग ढाई महीने के आसपास हो चुका है और दो बार इसकी हार्वेस्टिंग हो चुकी है। एंड देखिए पॉट साइज़ की बात करें तो यहाँ पे देखिए ये सिर्फ पाँच इंच का पॉट होगा, ये चौड़ा है बट लंबा ये सिर्फ पाँच इंच का ही है और जो पीछे था वो सिर्फ दस इंच का था। तो कहने का मतलब आप आठ से दस इंच के पॉट में भी काफ़ी सारी vegetables ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि हमारा पालक हो गया, सरसों हो गया, मेथी हो गया और यहाँ पे देखिए अरबी, ये सभी छोटे पॉट में इजीली ग्रो हो जाते हैं। इवन मिर्च को भी आप आठ से दस इंच के पॉट में ग्रो कर सकते हैं। मैंने भी काफ़ी सारे काफ़ी बार ग्रो करा है मिर्च को भी छोटे से पॉट में। इवन टमाटर को भी ग्रो कर सकते हैं। तो छोटी इसी जगह पे बालकनी में या फिर टेरेस में आप इन प्लांट को, वेजिटेबल को ग्रो कर सकते हैं और हार्वेस्टिंग इनके ले सकते हैं। बस आप डेढ़ से दो महीने में इनमें कंपोस्ट डालते रहें, जो भी आपके पास है गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट। तो देखिए यहाँ पे कितने हेल्थी सी अरबी के प्लांट ग्रो हो रहे हैं छोटे से पॉट में ही।
तो ये देखिए, जो मैंने वो आपको पीछे सेम दिखाई थी ना, जिसको मैं पहाड़ी सेम कह रही थी, वो मुझे उसका आइडिया नहीं है, बट उसमें जो सेम होती है वो काफ़ी बड़ी बड़ी होती है। तो उसका ये बीज है, मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि एक और बीज मैं लेके आई हूँ जिसे मुझे ग्रो करना है। तो इस तरीके से अगर आपके पास हो ये बीज तो आप ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट मैंने यहाँ पे पम्पकिन यानी कि कद्दू, जिसे कोहड़ा भी कहते हैं, वो ग्रो करा है। ये भी सेम बारह बाई बारह यानी कि बारह इंच जो लंबा है उस ग्रो बैग में ग्रो हो रहा है। तो देखिए इसके सीड भी मैंने जुलाई के लास्ट में ग्रो करे थे, तो आप अभी भी इसको ग्रो कर सकते हैं और ये विंटर में यानी कि सर्दियों में बहुत अच्छी फ्रूटिंग करेगा। तो देखिए जब एक बार मैं इसकी जो सॉइल मिक्सचर बनाती हूँ, जितनी वेजिटेबल मैंने लगाया है, तो इसमें मैं क्या करती हूँ, फिफ्टी परसेंट नॉर्मल मिट्टी और इसमें बीस परसेंट मैं इसमें रेत मिलाती हूँ और तीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट। और जैसे कि आपको मैंने पीछे दिखाया किचन वेस्ट, वो साइड साइड से किनारे किनारे से गुड़ाई करके दबा देती हूँ मिट्टी के अंदर, तो ये अच्छे से ग्रो होते रहते हैं। अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा टाइम जब भी लगेगा तो इसको भी किसी स्टिक वगैरह पे इस तरीके से चढ़ा दूंगी ऊपर से। तो कहने का मतलब ये भी छोटे छोटे स्पेस में दीवार के सहारे या स्टिक वगैरह पे आप इनको बना सकते हैं और ये ग्रो कर जाते हैं और काफ़ी अच्छी इनमें फ्रूटिंग भी होती है। तो यहाँ मैंने कद्दू के काफ़ी सारे प्लांट ग्रो करे हैं और कुछ अभी ग्रो हो रहे हैं, तो कद्दू को भी आप अभी उगा सकते हैं। और साथ ही में देखिए आपको सरसों के प्लांट भी नज़र आ रहे होंगे। उसके बाद देखिए ये नेक्स्ट प्लांट जो कि इधर कम ग्रो करते हैं, ये तो ये है सनई का प्लांट जिसके फूल खाए जाते हैं और फूल की सब्ज़ी काफ़ी अच्छी बनती है और इसके जो फूल होते हैं वो काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं बाज़ार में, लगभग दो सौ या डेढ़ सौ रुपये के किलो के आसपास। तो ये सनई की जो स्टेम होती है यानी कि तना, उसकी रस्सी भी बनाई जाती है, तो इसको भी मैंने ग्रो करा है। अभी मैं आपको स्क्रीन पे पिक दे देती हूँ कि इसमें कैसे फ्लावर्स आते हैं। तो देखिए इसको भी मैंने ग्रो करा है और इनके भी बीज मैंने जुलाई के लास्ट में और कुछ अगस्त के स्टार्टिंग में बीज डाले थे, तो सभी ग्रो हो रहे हैं। तो इनको भी आप ग्रो कर सकते हैं और आप इसको 10 इंच के पॉट में या 12 इंच के पॉट में इजीली लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इनको सिर्फ 10 और 12 इंच के पॉट में ग्रो कर रखा है। तो इस तरीके से काफ़ी सारी ये सनई भी यहाँ पे ग्रो हो रही हैं, देखिए। उसके बाद देखिए नेक्स्ट मैंने लौकी ग्रो करा है और लौकी भी देखिए एक बाल्टी में लगाया है। इस बाल्टी में मेरा डबल चांदनी का प्लांट लगा हुआ था। आपको पता है कि नवंबर के बाद इसमें फ्लोरिंग बंद हो जाती है, तो इसी में मैंने सीड डाल दिया था ताकि ये प्लांट भी ग्रो हो जाए, क्योंकि ये बकेट काफ़ी बड़ी है और प्लांट इतना ज़्यादा बड़ा नहीं था। तो मैंने इस बकेट में एक तोरी का बीज भी डाल दिया था और ये देखिए काफ़ी ग्रो हो चुका है। तो तोरी को भी आप अभी बीज से लगा सकते हैं और इसको भी मैंने अगस्त की स्टार्टिंग में बीज से ग्रो करा था। मतलब जितनी भी vegetables मैंने ग्रो करी हैं, कुछ जुलाई में और कुछ अगस्त की स्टार्टिंग में और कुछ अब वेजिटेबल मैं ग्रो करने जा रही हूँ। तो आप छोटी छोटी बास्केट में, टोकरी में, पॉट में, जैसे कि अभी पालक हो गया, सरसों हो गया, मेथी हो गया, सोया हो गया, इन सभी को आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ मैंने मिर्च के पेड़ भी उगाए हैं। तो मैंने जिसे आपको एक शॉर्ट में शेयर करा था, जो लाल वाली मिर्च होती हैं उनको मैंने ला करके जो उनके बीज होते हैं वो डाल दिए थे और लगभग यहाँ तीस से चालीस प्लांट ग्रो हो चुके हैं। इस वाले पॉट में तो चार पाँच है क्योंकि मैंने यहाँ से ट्रांसप्लांट कर दिए हैं और अभी जैसे आगे आपको मैंने दिखाया इनमें फूल भी बनने लगे हैं, तभी फ्रूटिंग के लिए तैयार हैं। तो इनको भी मैंने जुलाई की स्टार्टिंग में डाला था। तो देखिए यहाँ पे इतने सारे प्लांट ग्रो हो चुके हैं मिर्च के, बट अभी मैंने इनको ट्रांसप्लांट नहीं करा क्योंकि पॉट नहीं है। तो मिर्च को भी आप इजीली लगा सकते हैं। सेम जो टमाटर होता है जिसको हम जो घर में किचन में यूज़ करते हैं, उस टमाटर के बीज को भी ला करके आप हल्का सा मिट्टी के ऊपर डाल देंगे तो वो इस तरीके से ग्रो हो जाते हैं। तो काफ़ी सारे मिर्च के प्लांट भी ग्रो हो गए हैं और कुछ मैंने सरसों के बीज डाल दिए थे जगह जगह पॉट्स में, तो वो भी ग्रो हो चुके हैं। तो इस छोटी सी छत पे देखिए मैंने कुछ vegetables ग्रो करी हैं जो आपसे शेयर कर दी हैं, और भी कुछ वेजिटेबल रह गई हैं जो नेक्स्ट वीडियो में कभी शेयर करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मिर्च के प्लांट ग्रो हो गए हैं। तो कहने का मतलब है कि कुछ वेजिटेबल तो ऐसी हैं जिसको आपने अपने गार्डन में एक दो बार ग्रो कर लिया, जैसे मिर्च हो गया, टमाटर हो गया, तो इनके बीज अपने आप उगते रहते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए एक बोड़ा यानी कि लोबिया ग्रो हो रही है, तो इन सभी को आप अभी लगा सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, हार्डवर्क करते रहिएगा टू अचीव योर गोल। और ये देखिए साथ में मैंने ये जो आपको दिखा रही हूँ अपराजिता का प्लांट, ये भी बीज से ग्रो करे थे जुलाई में ही, और देखिए इनमें फूल भी आने लग गए हैं। तो आपने अगर नहीं ग्रो करा है तो इनको भी ग्रो कर सकते हैं। अभी फ्लोरिंग इनमें नवंबर तक होगी, बट ये आपके पास सालों साल बना रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Bye.